आठ साल की मासूम के साथ जब्रन बलातकार यूपी के रामपूर में दरंदिगी की सारी हदे पार कर इंसानियत को शमसार कर देने वाला मामना सामने आया है जहां आठ वर्षी बच्ची के साथ गाउं के ही रहने वाले एक वैशिय दरिंदे ने मासूम के साथ रेप की वारदात को अंजाम दिया रामपूर के धाना पटवाई शेतर के ग्रामठोल सर तहसी शहबाद में खेट पर चारा लेने गई आठ वर्षी मासूम बच्ची को गाउं में ही रहने वाले एक यूवक ने दबोच लिया इतना ही नई उसके साथ मारपीट कर जबरन बलातकार किया और मासूम बच्ची को खेट पर ही वेहोशी की हालत में छोड़ कर फरार हो गया मौके पर उसकी बहन पहुच गई उसने वहाँ शोर मचाया शोर की आवाज सुनकर परिवार के और गाउं के ही दोग घटना इसतल पर पहुच गए और मासूम को वेहोशी की हालत में घर ले आए जहां पर परिजनों ने सौनमबर को फोन कर पूरी घटना को बताया जिसको पुलिस ने गंभीरता से लेती हुए आरोपी को परिजनों की तहरीब पर गिरफतार कर जेल भेश दिया और बच्ची की हालत जो गंभीर है इस समय जो डिश्टिक होस्पिटल में एडमिट है कितने लोगों ख़लाप है फाया करेगी इसमें एक ही आरोपी उसके ख़लाप है फाया लिखाई है किया आरोपी को गिरफतार कर ले लगा है हाँ आरोपी को जो हमोकी सब पुलिस न अरेस्ट किया है हालत कैसी बच्ची के हो हालत जिसमें गंभीर परिस्तिती है